स्टूडेंट्स, आज अपन बात करेंगे गैस्ट्रुलेशन की, ए इंट्रोडक्शनरी आइडिया ऑफ गैस्ट्रुलेशन। तो गैस्ट्रुलेशन की जो सेल्स होती है वो अपने निर्दिष्ट स्थान की ओर गमन दर्शाती हैं, यानी कि उनमें मूवमेंट होता है, जिससे उस मूवमेंट को अपन मार्फोजेनेटिक मूवमेंट कहते हैं, जिससे कोरक एक स्तरीय से ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी त्रिस्तरीय गैस्ट्रुला में कन्वर्ट हो जाता है। इसमें बाहर से भीतर की ओर क्रमशः एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म पाई जाती है। गैस्ट्रुला में जो मार्फोजेनेटिक्स जो मूवमेंट के द्वारा उत्पन्न जो गुहा होती है उसको आर्कियोन्ट्रॉन कहते हैं, और जिससे एलिमेंट्री कैनाल का डेवलपमेंट होता है। देखिए, अब अपन ने उससे पूरे भी जो वीडियो था उसमें अपन ने फर्टिलाइजेशन की बात की, गैमेटोजेनेसिस की बात की, क्लीवेज। आज अपन गैस्ट्रुला की बात कर रहे हैं तो देख रहे हैं कि यहाँ पर अब ऑर्गेनाइजेशन होने लग गया है, यानी अंग बनने लग गए, जैसे कि एलिमेंट्री कैनाल का आर्कियोन्ट्रॉन से एलिमेंट्री कैनाल का डेवलपमेंट होने लग गया और धीरे धीरे कंप्लीट एनिमल्स का फॉर्मेशन होएगा। तो अपन जो आर्कियोन्ट्रॉन एक पोर के द्वारा बाहर की ओर खुलती है जिसे ब्लास्टोपोर कहते हैं, और वो एनिमल जिनमें ब्लास्टोपोर से माउथ का डेवलपमेंट होता है उन्हों उन्हें अपन प्रोटोस्टोमस कहते हैं। यानी कि जो ब्लास्टोपोर से माउथ पार्ट की ओर डेवलपमेंट होता है, यानी वो ऑर्गन्स बनते हैं, और जिनमें ब्लास्टोपोर से एनस का डेवलपमेंट होता उनको ड्यूटेरोस्टोमस कहते हैं। अपन से कोई पूछ ले इस बात को कि प्रोटोस्टोम्स क्या होता है, ड्यूटेरोस्टोम्स क्या होता है, तो अपना जवाब एक ही होगा कि जिन एनिमल्स में ब्लास्टोपोर से माउथ का डेवलपमेंट होता है उन्हें प्रोटोस्टोम्स कहते हैं, और जिनमें ब्लास्टोपोर से एनस का डेवलपमेंट होता है या एनल पार्ट बनता है उसे अपन ड्यूटेरोस्टोम्स कहते हैं। इसी तरह से अब आगे आएगा ऑर्गेनोजेनेसिस। ऑर्गेनोजेनेसिस वह प्रोसेस है जिसमें गैस्ट्रुला में उपस्थित तीन जनन स्तर जर्मिनल लेयर होती हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म, से एनिमल के विभिन्न ऑर्गन का डेवलपमेंट होना और ऑर्गेनोजेनेसिस कहलाता है। जैसे एक्टोडर्म से स्किन का या अधिचर्म व नर्वस सिस्टम का डेवलपमेंट होना, मीजोडर्म से डर्मिस, देह गुहा की भित्तियाँ या उनका ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम्स, बोन्स और अपने जो गोनाड्स हैं या एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट वाले जो ऑर्गन्स हैं, मसल्स हैं, उनका डेवलपमेंट होता है। वही एंडोडर्म से एलिमेंट्री कैनाल तथा उसकी जो एसेस्ट करने वाली जो ग्लैंड्स होती हैं वो लंग्स आदि का डेवलपमेंट होता है। तो गैस्ट्रूला की जो पृष्ठ सतह पर उपस्थित एक्टोडर्म अं-, अंतर्वलित होकर एक नलिका बनाता है जिसे वो न्यूरल ट्यूब कहते हैं और इस स्टेज को न्यूरुला कहते हैं तथा इस पूरा प्रोसेस को न्यूरुलेशन कहते हैं। और नर्वस सिस्टम, नर्वल जो कैनाल होती है, न्यूरल ट्यूब होती है, उसका जो आगे का भाग होता है वो चौड़ा भाग ब्रेन का तथा पीछे वाला जो भाग होता है वो लंबा होता है, वो स्पाइन कॉर्ड में डेवलप होता है। तो इस तरह से इनमें ऑर्गेनोजेनेसिस होता है, अंगों का बनना शुरू हो जाता है। अब आता है मार्फोजेनेसिस। मार्फोजेनेसिस यानी डेवलपमेंट जो ऑर्गेनोसिस के साथ साथ एनिमल्स की जो एक्स जो बाहरी जो स्ट्रक्चर होती है मार्फोलॉजिकल्स, वो धीरे धीरे एडल्ट एनिमल्स की समरूपता दिखाने लगती है। डिफ्रेंसिएशंस, डिफ्रेंसिएशन क्या होता है साहब? अपन देखेंगे कि जब समान प्रकार की सेल्स का एक दूसरे से स्ट्रक्चरल व फंक्शनल जो वेरिएशंस दर्शाना डिफ्रेंसिएशन कहलाता है। डिफ्रेंसिएशन जो डिफरेंट सेल्स होती हैं उनका जो टिश्यू लेयर का जो सिस्टम्स होता है उसमें कुछ डिफरेंसेस हेतु विशिष्ट प्रकार के इंडक्टर्स की आवश्यकता होती है और इन सेल्स इन सेल्स में इन्हें जो इंडक्टर्स से प्रेरित होकर जो विभेदन दर्शाती हैं सेल्स के इस गुण को कॉम्पिटेंस कहते हैं। ग्रोथ एनिमल्स में डेवलपमेंट के दौरान सेल्स की संख्या में लगातार वृद्धि होती रहती है, जिससे उनका जो प्राणी शरीर होता है उसमें ग्रोथ दर्शाता है और वह जो ग्रोथ होती है वो एम्ब्रियोनिक स्टेज अथवा जो पोस्ट एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है उन दोनों में ही वो ट्रांसमिट होती है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो विभिन्न स्टेज जो स्टेज होती हैं उनसे गुजरता हुआ भ्रूण जब विविपेरस एनिमल्स की जो प्लेसेंटा के द्वारा तथा जो ओविपेरस जो एनिमल्स हैं उन वो योग के द्वारा न्यूट्रिशंस लेते हैं। तो प्लेसेंटा एम्ब्रियो के चारों ओर स्थित एक कवर होता है जिसका फॉर्मेशन एम्ब्रियोनिक व पेरेंट जो मैटरनल टिश्यूज दोनों के द्वारा ही किया जाता है। जो कंप्लीट डेवलपमेंट के पश्चात एनिमल्स का जन्म होता है जिसे प्रेगनेंसी कहते हैं।
और प्रेगनेंसी के बाद में कंप्लीट जो एक कंप्लीट जो एम्ब्रियो है शिशु के रूप में बाहर आता है। तो प्रसव से पूर्व जो एम्ब्रियो जो मैटरनल जो उनकी जिस भी अवधि में वो अपनी माँ के गर्भ में रहता है उसको अपन गेस्टेशन पीरियड कहते हैं, यानी प्रसव काल। तो विभिन्न जो स्पीसीज होती हैं उसमें यह गेस्टेशन पीरियड वो अलग अलग होता है। जैसे ह्यूमन में 266 डे टू 280 डेज के होता है। इसी तरह से जो मंकी होता है उसमें 150 से 170 डे होता है। लोमड़ी में जो 51 टू 60 डेज होता है और माइस में 21 डेज होता है। इस प्रकार एनिमल का जो बर्थ तक के जो डेवलपमेंट होते हैं उनको पेरेंटल डेवलपमेंटल कहते हैं। पेरेंटल यानी कि जन्म से पूर्व डेवलपमेंट। और जो आफ्टर बर्थ के पश्चात जो इन्फेंट जो इन्फेंट उनको डेवलपमेंट कहते हैं, क्योंकि वहाँ वो शिशु बन जाता है। और जैसा कि हम जानते हैं कि आफ्टर बर्थ के पश्चात जो शिशु अवस्था से बाल्य अवस्था, किशोर अवस्था, वयस्क अवस्था, वृद्धावस्था तथा मृत्यु तक के प्राणी में विभिन्न डेवलपमेंट होते हैं, जिससे जन्मोत्तर परिवर्तन यानी पोस्ट नेटल डेवलपमेंट कहते हैं। पोस्ट नेटल डेवलपमेंट के दौरान जो एनिमल होता है उसकी बॉडी में जाति के अनुरूप खोए हुए अथवा क्षतिग्रस्त जो ऑर्गन्स की मरम्मत करने की क्षमता पाई जाती है, जिसे रीजनरेशन कहते हैं। और एज वृद्धि के साथ साथ उनमें ग्रोथ होती है, पुनरुद्भवन की क्षमता धीरे धीरे घटने लग जाती है और इस जो प्रभाव को एजिंग कहते हैं और अंत में प्राणी की मृत्यु हो जाती है। तो हमने आज जो एक introductory idea of developmental biology या Embryology का लिया, तो उसमें हमने देखा कि किस तरह से एक एनिमल बनता है और किस तरह वह उसकी मौत होती है। तो इन दोनों ही चीज़ों के बीच में उसमें कितना सारा डेवलपमेंट होता है, कहाँ एक गैमेट्स होता है, गैमेट्स जाइगोट में कन्वर्ट होता है, जाइगोट में पहले ऑन्टोजेनेटिक डेवलपमेंट, फाइलोजेनेटिक डेवलपमेंट होते हैं और किस तरह से वो प्रोसेस को बदलता है, एक एक और जो ऑर्गन्स होते हैं उन ऑर्गन्स में किस तरह से उनका एक बनना होता है और किस प्रकार से वह एक शिशु अवस्था में जो माँ के गर्भ से बाहर आता है और बाहर आने के बाद में उसमें जो पोस्ट नेटल जो चेंजेज आते हैं और उन चेंजेज के बाद में वो किस तरह से अपने आप में मॉडिफाई होकर वो यानी कि मृत्यु तक पहुँचता है। तो किस तरह से जो उसमें बहुत सारी जो बॉडी के हार्मोन्स हैं या बहुत सारे प्रोसेस जो शुरू होते हैं, फिर चरम पे पहुंचते हैं और फिर धीरे धीरे उसमें कम होता जाता है और एक दिन वो एजिंग आ जाती है और एजिंग के उपरांत वह मृत्यु हो जाती है। तो इन सारा जो प्रोसेस होता है इसमें एक बहुत लंबा समय की ज़रूरत होती है, एक लंबे समय तक वो चलता रहता है और वो इंडक्टर्स कहाँ से आते हैं, किस तरह से एजिंग को प्राप्त करता है, ये अभी रिसर्च का विषय होता है, विषय है। और इसमें जो रीजनरेशन की क्यों पहले घटती है, बाद में क्यों कम होती है, इन पे सब पे अभी चल रहा है। और जो अलग-अलग एनिमल्स का अपन बात करते हैं तो अलग-अलग एनिमल्स में जो गेस्टेशन पीरियड किस किस तरह का होता है, किस तरह वो एक तय समय में अपना जो एम्ब्रियो होता है वो बिल्कुल डेवलप हो जाता है, उसको न्यूट्रिशंस जो प्लेसेंटा से मिलता है और किस तरीके से वो एक कंप्लीट एनिमल में कन्वर्ट हो जाता है। तो इन चीज़ों को हमने आज देखा। अगली वीडियो में फिर हम मिलेंगे। नमस्कार।